हेलो एवरीवन, आज हम Silver Wedding के बारे में कुछ खास चर्चा करेंगे और इसमें अगर बात करें यशोधर बाबू और उनकी पत्नी, दोनों में काफ़ी सोच में अंतर है, क्योंकि पत्नी काफ़ी आधुनिका हैं और पति जो है वो पुरातनकारी विचारों वाले हैं, यानी प्राचीन विचारों वाले हैं। यशोधर की पत्नी जो हैं उनके मूल संस्कार किसी भी तरह आधुनिकाओं के जैसे नहीं है, लेकिन बच्चों के कारण और एक मजबूरी है कि बच्चे उन्हें आधुनिक नारी बनाना चाहते हैं और यही कारण है कि उन्हें आधुनिका का रूप धारण करना पड़ता है। दूसरा कारण यह है कि जब वह शादी के बाद यशोधर के घर आई तो उस समय संयुक्त परिवार हुआ करता था और घर में यशोधर के ताऊ जी व ताई जी की चलती थी और इसलिए उनके मन में एक टीस रह गई थी कि मुझे आचार व्यवहार के ऐसे बंधनों में रखा गया मानो मैं जमा, जवान औरत नहीं बुढ़िया थी। यानी कि जो भी बुढ़िया ताई के नियम थे वे सब मुझ पर लागू करवाए गए और वह जो थी अब अतृप्त इच्छाओं की पूर्ति करना चाहती थी, यानी तब उसे बूढ़े की तरह रखा गया तो अब वह बिल्कुल जवान महिला की तरह रहना चाहती थी। और यहाँ पर वह स्पष्ट भी कर देती है कहानी में कि तुम्हारी ये बाबा आदम की ज़माने की बातें मेरे बच्चे नहीं मानते, तो इसमें उनका कोई कसूर नहीं है। मैं भी इन बातों को उसी हद तक मानूँगी जिस हद तक सुविधा हो। सुविधा यानी मुझे अच्छा लगे। अब मेरे कहने से वह सब ढोंग ढकोसला हो ही नहीं सकता, साफ बात है। अपने पति को वह दो टूक जवाब दे देती है और यशोधर की पत्नी होठों पर लाली लगाती है, बिना बाह का ब्लाउज पहनती है और Silver Wedding में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती है और यही कथा का मुख्य आधार भी है। इसके विपरीत यशोधर बाबू ऑफिस में जो उनके साथ के कर्मचारी हैं उनके आग्रह पर चाय पान के लिए तीस रुपया तो देते हैं, लेकिन किसी भी आयोजन में यानी समारोह में सम्मिलित नहीं होते हैं। इसके स्थान पर वे मंदिर चले जाते हैं और साथ ही वह जो जॉइंट फैमिली है उसके सुख दुख में सम्मिलित होना चाहते हैं, लेकिन अच्छे मकान में जाने को तैयार नहीं होते हैं और वो Silver Wedding के आयोजन से बचते फिरते हैं। इस सब का कारण यह है कि उनके आदर्श किशन दा थे जो घोर संस्कारी व्यक्ति थे और उनसे प्रभावित यशोधर भी बदलने को तैयार नहीं है।
वे परिस्थितियों के आगे झुक जाते हैं, किंतु उनका मन पुरानी चाल में ही रमता है और वे घर में नई चीज़ के आगमन को, जैसे गैस है या फ्रिज है, इनको अच्छा नहीं मानते हैं, ना ही उनसे खुश होते हैं। किंतु कहीं ना कहीं इन चीज़ों को हैसियत बढ़ाने वाला भी मानते हैं। उनकी समय के साथ न ढलने देने में किशन दा एक यहाँ पर चरित्र आपको देखने को मिलेंगे, जिनका यहाँ पर पूरा प्रभाव जो है आपको दिखाई देगा। कहानी में समहाउ इम्प्रॉपर एक शब्द आया है जो जो यशोधर बाबू का तकिया कलाम है और पाठ में जो है समहाउ और समहाउ इम्प्रॉपर इसका प्रयोग कई बार हुआ है, लगभग बारह तेरह बार इसका प्रयोग हुआ है और यह उनके व्यक्ति को भी, व्यक्तित्व को भी दर्शाता है कि किस तरह से वो सिद्धांतवादी हैं और उनको जो अनुचित लगता है तो वह ऐसा हमेशा बोलते रहते हैं। और सबसे पहले वे Silver Wedding को भी इम्प्रॉपर कहते हैं और कहते हैं कि यह भारतीय परंपराओं के अनुरूप नहीं है। कई बार इस शब्द का वह प्रयोग करते हैं, जैसे जब उनके पुत्र को असाधारण वेतन मिलता है और अपनों से जब उन्हें परायेपन का व्यवहार मिलता है तब बार बार इस शब्द का प्रयोग करते हैं। वर्तमान समय में संयुक्त परिवार प्रथा समाप्त हो रही है और यशोधर का विवाह के बाद ताऊ ताई के साथ रहना भले ही संभव था, आज असंभव है। हम ये भी कह सकते हैं अगर आज की परिप्रेक्ष्य में कहानी को देखें और यशोधर बाबू का जीवन पूरी तरह से किशनदा से प्रभावित है। हम मुख्य बातों की चर्चा यहाँ पर कर रहे हैं कहानी की और इसके अलावा मैंने जो सारांश का एक वीडियो बनाया है वो भी आप Silver Wedding का देख सकते हो। इस कहानी में भाईचारा, रिश्तेदारी, बुजुर्गों का सम्मान, इन सबको हाशिए पर दिखाया गया है। यानी कि बच्चे जो हैं, बच्चे और पत्नी यशोधर के मानवीय मूल्यों का खुल करके विरोध करते हैं कहानी में। और पीढ़ी का अंतराल स्पष्ट दिखाई देगा आपको। यशोधर पुरानी पीढ़ी के प्रतिनिधि हैं और वे भारतीय संस्कृति, पूजा पाठ, भक्ति, रामलीला, रिश्तेदारी, अपनत्व, अपनापन जो होता है वह, और सादगी, सरलता को अपनाना चाहते हैं। पूरी तरह से विपरीत उनके परिवार के सदस्य और उनके बच्चे जो हैं बिल्कुल अलग तरीके से जीना चाहते हैं, जिसमें आ, उनकी वेशभूषा है, चाल ढाल, आना जाना, रुचियाँ अरुचियाँ जो हैं वो सब बिल्कुल अलग हैं। और बच्चे जो हैं सरलता और सादगी को फटीचरी मानते हैं, बिल्कुल फटा पुराना सा एक तरीका मानते हैं रहने का। और रिश्तेदारी निभाने को वे घाटे का सौदा भी मानते हैं और इस प्रकार धीरे धीरे वे उनके लिए व्यर्थ के बाहरी व्यक्ति बन जाते हैं, जिनके कारण उन्हें शर्मिंदा होना पड़ता है। और इसलिए बच्चे उनके लिए एक नया गाउन ले आते हैं ताकि वे समाज में फटा हुआ पुलोवर पहनकर उनकी फजीहत ना कराएँ। बच्चों को जो है अपने मान सम्मान की चिंता है, पिता की मनस्थिति की चिंता नहीं है और यही अंतराल जो है दोनों पीढ़ियों के बीच में गैप जो है दिखाया गया है कहानी में। और मैंने जो मुख्य बातें जो है इसमें बताने की कोशिश की है। यशोधर बाबू का चरित्र भी आपको इसमें हाँ मैंने शॉर्ट में समझाने की कोशिश की है कि किस तरह से वो, अगर हम बात यहाँ पर किशनदा के व्यक्तित्व की करें तो किशनदा जो हैं सरल हृदय और सहयोगी व्यक्ति हैं, साथ ही मार्गदर्शक भी हैं, वो हमेशा उनको रास्ता दिखाते रहते हैं। और यशोधर की पत्नी की बात करें तो शुरू में वो दबी हुई नारी हैं, उनके मन में आधुनिकता की चाह भरी हुई है और इसलिए वह अधेड़ हो चुकी हैं, उम्र भी काफ़ी हो चुकी है, तो भी बालों में डाई करती हैं और लिपस्टिक भी लगाती हैं और अपने पति को कहती हैं, वह सिर पर पल्लू वल्लू मैंने कर लिया, बहुत तुम्हारे कहने पर समझे, मेरी बेटी वही करेगी जो दुनिया कर रही है। यानी कि यहाँ पर खुलकर वह पति का विद्रोह करती है पति के साथ और अपने बच्चों के साथ हमेशा रहती है आधुनिकता का साथ निभाने के लिए। और पुरातन पंथी तो हैं ही यशोधर बाबू कहानी में, और हर तरीके से पुरानी शैली से उन्हें मोह आपको यहाँ पर स्पष्ट नज़र आ जाएगा। साथ ही अगर हम देखें कि यशोधर बाबू किशनदा के मानस पुत्र हैं, यानी किशनदा उन्हें अपना पुत्र की तरह मानते हैं। मानस पुत्र क्या होता है? पुत्र की तरह मानते हैं। और यशोधर का शरीर खुद का हो भले ही, लेकिन उनका दिमाग जो है वो किशनदा के जैसा है और हमेशा उनका अनुसरण वो करते रहते हैं। यशोधर बाबू सरकारी दफ्तर में अफसर हैं और अपने जो कर्मचारी हैं उन पर काफ़ी नियंत्रण रखते हैं। लगभग साढ़े पाँच बजे तक वह ऑफिस में बैठते हैं, इसलिए मजबूरी भी होती है लोगों की उनके साथ बैठना और सख्ती से वो काम करते हैं। और कोई भी जब चुटीली बात कह देता है तो माहौल माहौल का तनाव कम हो जाता है। यशोधर बाबू अपने मातहत से ऊंची दूरी बनाए रखते हैं, उनसे घुलते मिलते नहीं हैं। और सिल्वर पैडिंग की बात जब चलती है तो पार्टी देने के मामले में वे पैसे तो खर्च कर देते हैं, लेकिन उनका साथ नहीं निभाते। वे व्यवहार कुशल हैं। चड्ढा जब उनसे बदतमीजी का व्यवहार करता है तो उन्होंने उसको नज़रअंदाज करते हुए हंसी में उड़ाने की कोशिश भी कहानी में की है। और इसी तरह की चर्चाओं के लिए ये हम एग्ज़ाम से रिलेटेड चर्चा इस कहानी में कर रहे हैं। इसकी कहानी का मैंने आपको अलग से वर्णन दिया है, वहाँ आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। Thank you for watching.